आज की दिवाली special वीडियो में हम बहुत पसंद की जाने वाली इंडियन स्वीट चमचम बना कर तयार करेंगे दिवाली special चमचम रेसिपी के लिए ये सारी समगरी इकठी कर लें चमचम को हम सूजी का इस्तेमाल करके बनाएंगे तो सबसे पहले एक गरम पैन में डालें आधा कप सूजी सूजी को हम 2-3 मिनट के लिए भुन लेंगे जब तक इसका कच्चा पनना चला जाए इसे भुनते वक्त कर्ची लगातार चलाते रहें ताकि ये रोस्ट होकर प्राउन ना हो पाए हम इसे वाइट कलर में ही रखेंगे 2-3 मिनट भुनने के बाद हम इसमें तकरीबन 1.5 कप दूद डालकर मिला देंगे सारा दूद एक साथ नहीं डालेंगे ताकि लंपस ना बन पाए तकरीबन 2 मिनट और पकाने पर जब सूजी काफी दूद अबजॉब कर ले तब हम इसे ढखकर 10 मिनट के लिए रख देंगे ताकि सूजी फूल जाए 10 मिनट के बाद सूजी ठंडी करने के लिए एक प्लेट में डालें जब सूजी थोड़ी ठंडी हो जाए तब हाथों पर थोड़ा देशी ही लगाए और सूजी को हम आटे की तरहां गूंद लेंगे सूजी को हमने मसल मसल कर गूंदना है और चिक्टना करना है ताकि चमचम बनाते वक्त इसमें क्रैक्स नहीं आए इसे हम कम से कम 5-7 मिनट के लिए मसल मसल कर गूंद लेंगे अब इसमें डालें तकरीबन 4 चमच या स्वादनुसार पीसी हुई चीनी दो चमच मिल्क पाउडर और तकरीबन दो चमच नारियल का बूरा डाल कर मिला दें इन सभी को हम फिर से मसल मसल कर अच्छे से गूंद लेंगे ये मिक्षर जितना स्मूध होगा चमचम उतनी ही क्रैक फ्री और अच्छी शेप की बनकर तयार होगी मिक्षर अच्छे से गूंदने के बाद अब हम इसकी चमचम बनाएंगे हाथों पर थोड़ा घी लगा लें और एक रोटी के जितना मिक्षर हाथों में लें और इसे चमचम की शेप का बना लें इसे चमचम की शेप का बनाने के लिए इसे रोल करके हलका दबा देंगे अगर इसकी किनारियों पर हलके क्रैक्स नजर आएं तो इन्हें हलका दबा कर सही कर लें क्रैक फ्री और परफेक्ट चमचम चाशने में डालने के लिए तैयार है इसी तरह हम सारे मिक्षर की चमचम बना लेंगे अब चाशने बनाने के लिए एक गरम पैन में तीन चुथाई कप पाने डालें इसमें आधा कपचीनी डालकर अच्छे से मिला दें ताकि ये पानी में अच्छे से घुल जाए इसमें तकरीबन एक चुथाई चमच इलाइची पाउडर डालकर इसे उबा लाने तक पकाएं चमच के लिए हम एक तार की चाशने बनाएंगे यानि चाशनी की इस तरह जब एक तार बनती नजर आए तब चाशनी बनकर तयार है इस तयार चाशनी को उबा लाने दें और इसमें तयार की हुई चमचम डालने अब एक मिनट के लिए बिना गैस बन किये चमचम पकाएं ताकि चमचम अच्छे से चाशनी अब्जॉब कर ले इन्हें हम पलट कर दूसरी तरफ से भी अच्छे से चाशनी अब्जॉब कर वा लेंगे अब गैस बन कर दे और इन्हें गरम चाशनी में ढखकर एक मिनट के लिए रख दें इन्हें तैयार चमचम की नार्यल के बूरे से कोटिंग कर लें अब तैयार चमचम को प्लेट में रखें और इनको चॉप किये हुए पिस्ता से सजाएं चमचम सर्फ करने के लिए तैयार है ये चमचम खाने में बहुत सौफ्ट और घर के इंक्रीडियन्ट से तैयार की हुई मिठाई है इसलिए ये मार्केट से मिलने वाली मिठाई से कहीं बहतर है तो इस दिवाली आप भी ये मज़ेदार चमचम घर पर बना कर सर्फ करें अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो के नीचे दिया लाइक का बटन दबाएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और रोज एक नई राशेपी वीडियो देखने के लिए साथ दिये बेल आइकन को भी जरूर दबाएं ताकि आप मेरी हर नई वीडियो जरूर देख पाएं धन्यवाद